नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका एग्री एग्जाम गुरुजी यूट्यूब चैनल पे। और आज हम जो वैकेंसी लेके आए हैं वो दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की वैकेंसी है। और ये वैकेंसी पहले ही आने वाली थी, लेकिन कोरोना के चलते कुछ लेट हुई थी वैकेंसी, फिर भी दिल्ली डीडीए ने ये वैकेंसी लाई है। तो इसका जो ओपनिंग डेट था, मैं फिर से आपको इसलिए यहाँ पे लेके आया हूँ कि जो लास्ट डेट है वो काफ़ी नज़दीक है और काफ़ी अच्छी जॉब है, पोस्ट है। तो हमारे बने रहिए हमारे वीडियो के साथ, मैं इसके बारे में चर्चा करूँगा क्या सिलेबस रहेगा, कैसे आपको प्रिपरेशन करना है और कैसे आपको इसमें सफलता पानी है, इसके बारे में हम लोग विशेष चर्चा करेंगे। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच सके। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो वैकेंसी की ओपनिंग हुई थी फॉर्म फिलअप करने की, वो एक अप्रैल से चालू हो गई थी। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने, मैंने एक पोल करवाया था टेलीग्राम पे, तो उन्होंने बहुत लगभग 50% से एबव बच्चों ने वैकेंसी फिलअप नहीं किया था। मैंने इसके इसके लिए पहले वीडियो नहीं बनाया था, लेकिन देखा कि अभी तक बच्चों ने अभी वैकेंसी को फिलअप नहीं किया, चाहे जो भी कारण हो, साइबर कैफ़े नहीं पहुँच पा रहे होंगे या फिर किसी कारण से वैकेंसी नहीं फिल कर पा, कर पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पे आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि कैसे आपको वैकेंसी फिल करना है। मोबाइल पे तो पॉसिबल नहीं है वैकेंसी फिल करना। फ्रेंड्स, इसकी जो लास्ट डेट है वो तीस चार तक है, छः पी एम तक, और जो एप्लीकेशन फ़ी है वो चार पाँच तक है, चार मई तक आपकी आ, आपकी जो पेमेंट है वो ली जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप यदि आप जाना चाहते हैं तो यहाँ पे इसकी लिंक दी हुई है, आप लिंक पे क्लिक करेंगे या फिर इस पीडीएफ में मैं आपको दे दूँगा इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर वैकेंसी की जो फॉर्म फिलअप करने की लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, वहाँ से जाके आप वैकेंसी फिल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारी वैकेंसीज है, लेकिन हमारे जो व्यूअर हैं, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं, उनके लिए वैकेंसी जो है वैकेंसी जो है इसमें SO horticulture officer, SO horticulture यहाँ पे लेवल सिक्स की वैकेंसी है, और इसकी जो एज है वो आपको थर्टी ईयर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए इसमें। लेकिन इसमें बहुत सारे बच्चों का कन्फ्यूजन रहता है कि सर मैं आ, लास्ट ईयर है, मेरा लास्ट सेमेस्टर है, तो मैं क्या फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ। बहुत सारे क्यूरीज है, मैं आपको एक एक क्यूरीज का यहाँ पे जवाब देने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप जान लेंगे कि यहाँ पे एग्रीकल्चर, Horticulture और फॉरेस्ट्री यही सब एलिजिबल है। इसके अलावा किसी भी कोर्स आपके पास बीटेक, फूड टेक्नोलॉजी, किसी भी तरह का कोर्स आपके पास है तो वो एलिजिबल नहीं है। दूसरा जो क्यूरीज आता है फ्रेंड्स कि मैं आईसीआर से एक्रेडिटेशन कॉलेज से नहीं हूँ, क्या मैं फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ? आप बिल्कुल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, आपकी सिलेक्शन लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दो आपके पास क्यूरीज यहाँ पे समाप्त हुआ। लेकिन यहाँ पे सीट की बात कर लेते हैं तो 48 सीट है टोटल, जिसमें यहाँ पे डिवाइडेशन किया हुआ है। आप नोटिफिकेशन देखे होंगे तो आप समझ जाएंगे, यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं आपके पास लूँगा। फ्रेंड्स, इसके पास इसके बाद सबसे ज़्यादा जो क्यूरीज रहते हैं। सर एक और प्रॉब्लम यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरीज के लिए है कि ई डब्ल्यू एस क्या जो सर्टिफिकेट है वो अभी लिया जा रहा है तो अभी नहीं, बिल्कुल नहीं लिया जा रहा है। यदि आप सिलेक्शन होते हैं या फिर आप बनवा लीजिए फॉर्म फिलअप के टाइम में उसका किसी भी तरह का नंबर या फिर किसी प्रकार का रजिस्ट्रेशन नंबर ये मांगा नहीं जा रहा है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ज़्यादा कुछ टाइम आपके पास नहीं लेंगे, ये सब आपके पास होगा। फ़िलहाल हम पहुँचते हैं फ़िलहाल हम पहुँचते हैं लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन की, जिसके लिए मैं video बनाया हूँ कि ये जो लास्ट डेट है ये तीस चार है फ्रेंड्स, बढ़ने वाली नहीं है, श्योर है बढ़ने वाली नहीं है। आप ये मन में है कि बढ़ेगी तो बिल्कुल नहीं बढ़ेगी। और इसमें वैकेंसी फिल करने में थोड़ा ये प्रॉब्लम है कि यदि आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो 24 घंटे बाद आपकी पेमेंट होती है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप समझिए, आप फॉर्म फिलअप किया, मान लीजिए आज के डेट में फॉर्म फिलअप किया तीन बजे, तो तीन बजे के बाद ही इसकी पेमेंट प्रक्रिया चालू होगी, पहले आप पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो 24 घंटा आपका यहाँ पे चला गया। फिर पेमेंट करने के बाद फॉर्म का जो प्रिंट आउट होता है वो आपका 24 फोर आवर्स के बाद निकलता है। मतलब पेमेंट आप कल करेंगे तो परसों जा कर के आपका पेमेंट सक्सेसफुल होगा, उसके बाद आप उसकी प्रिंट आउट ले सकेंगे। दूसरी फ्रेंड्स क्या बात है कि आप मोबाइल पे इसका जो ब्राउज़र है वो खुल नहीं पा रहा है, आप मोबाइल से रजिस्ट्रेशन तो हो जाएगा लेकिन फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया जो है आपको लैपटॉप में आप इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज कर सकते हैं, फायरफॉक्स यूज करते हैं या फिर जो गूगल का क्रोम है उसका हायर वर्जन यूज कर सकते हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स का दिक्कत आ रहा है कि सर फॉर्म मोबाइल पे खुल नहीं रहा है, तो मोबाइल पे संभव नहीं है। यदि आपके पास किसी पास मोबाइल में खुल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, आप फॉर्म फिल फिल कर लीजिए। एलिजिबल कैंडिडेट में यहाँ पे एक प्रॉब्लम जो आ रही है कि आप ऑल ओवर इंडिया का इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, कहीं भी कोई स्टेट का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई भी कोई लैंग्वेज का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो ऑल ओवर इंडिया का आप इसमें स्टूडेंट जो भी सुन रहे हैं या फिर देख रहे हैं, बहुत अच्छी जॉब है। आप दिल्ली एनसीआर के, हाँ फ्रेंड्स एक चीज़ और कि इसकी जो ये तो आपका जो एज रिलैक्सेशन है, इंडिया गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स हैं इसके अनुसार से यहाँ भी एज रिलैक्सेशन आपको मिला है। तो ये फ्रेंड्स जो कैटेगरीज हैं, कैटेगरीज में जो कैंडिडेट आते हैं उनके लिए है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो एक और क्यूरीज आती है बराबर कि इसकी इसकी जो सेंटर है वो कहाँ होने वाली है, एग्जाम सेंटर कहाँ होने वाली है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ, इसकी जो एग्जाम सेंटर होगी वो दिल्ली एनसीआर में होगा। दिल्ली एनसीआर मतलब नोएडा से लेकर के गुड़गांव के बीच में आपका जो भी सेंटर होगा वो आपको मिलेगा। यहाँ पे किसी भी स्टेट में इन्होंने सेंटर नहीं बनाया है। पेमेंट की बात कर लेते हैं तो हाँ, फिर फ्रेंड्स अब यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं तो इसमें कोई प्री एग्जाम नहीं है, ओनली मेंस है। मेंस में आपको एक 120 क्वेश्चन मिलेगा, 120 क्वेश्चन मिलेगा आपको, 120 क्वेश्चन मिलेगा फ्रेंड्स। टू आवर्स का इसमें टाइम रहेगा और इसमें आपका जो है मार्क्स सबका सेम रहेगा, वन ट्वेंटी क्वेश्चन में आपका टोटल वन ट्वेंटी मार्क्स का भी रहेगा। और इसमें अलग-अलग जैसे पूछा जाएगा, जैसे test of reasoning, quantitative aptitude, general awareness and English और रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन। मतलब रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में आपका जैसे Horticulture है तो Horticulture का फ्लोरिकल्चर जो पार्ट है, लॉन, ये सब गार्डन वगैरह के बारे में, या फिर फ्लोरिकल्चर के जो भी पूरा सिलेबस आपको पढ़ना पड़ेगा। मैं सिलेबस आपके आगे बताऊंगा, तो आप समझ लीजिए इसमें कोई मेंस नहीं है, सीधा प्री पे आप जाएंगे, सिंगल ऑनलाइन एग्जाम होगा। फ्रेंड्स, इसमें जो एक चीज़ और पूछा जा रहा है क्यूरीज कि फ्रेंड्स इसमें जो बैंकिंग, रीजनिंग, इंग्लिश या क्वांट रहेगा, तो नहीं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो, जो सब पैटर्न रहेगा वो एसएससी बेस्ड रहेगा। एसएससी बेस्ड में थोड़ा सा इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांट, क्वांट थोड़ा सा टफ रहता है, लेकिन आप रीजनिंग और इंग्लिश जो है काफ़ी इजी रहता है। जनरल अवेयरनेस में आपको करंट अफेयर्स पढ़ना पड़ेगा, जो इंडिया का ज्योग्राफिकल एरिया है कहाँ पे है, दिल्ली के बारे में कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा, जो दिल्ली का गार्डन वगैरह है या फिर दिल्ली का जो ज्योग्राफी है उसको पढ़ना पड़ेगा आपको। फ्रेंड्स, इसमें आपको और आगे लेके चलते हैं। फ्रेंड्स, आपके पास यदि किसी penalty of wrong wrong question, ये भी बराबर क्यूरीज में था, क्या सर निगेटिव मार्क्स रहेगा? बिल्कुल निगेटिव मार्क्स है, तीन में एक आपका लिया जाएगा। इसमें एक मेरिट का प्रिपरेशन है कि यदि आप, आप इससे ये मेरिट आप देख लीजिए, यदि आप फोर्टी परसेंट DDA का, DDA में जो आप क्वालिफाई करेंगे, फोर्टी परसेंट से कम का जो मेरिट रहेगा वो नहीं बन पाएगा। तो आप ये आईबीपीएस में होता है कि एक मिनिमम मेरिट होता है, उसमें मेरिट एग्जाम के बाद डिसाइड किया जाता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्वालिफाई कर दिया है कि इससे कम मेरिट रहेगा तो हम, हम लड़कों को नहीं ले पाएंगे। जनरल कंडीशन में आप इसे डिटेल में पढ़ लेंगे, मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्यूरी पे ध्यान दे रहा हूँ। एप्लीकेशन फ़ीस में फाइव हंड्रेड है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए, और एससी एसटी के लिए फ़ी आगे होगा। हम इसमें फ़ोटोग्राफ, सिग्नेचर जो आपका करंट होना चाहिए, आप ज़्यादा लेटेस्ट फ़ोटो ही देंगे। online फ़ी, फ़ी में आप बैंकिंग, आप भीम एप्लीकेशन यूज करते हैं तो जब आप फ़ी में जाएंगे तो आप यूपीआई सेलेक्ट करेंगे। आप किसी भी तरह किसी भी मोड से पेमेंट कर सकते हैं, मेरा कोई ये नहीं, लेकिन यूपीआई में आप इजीली आप पेमेंट कर सकते हैं वहाँ पे। और भी बहुत सारा क्यूरीज है तो आप हमें मैं कमेंट कीजिए, मैं आपको क्यूरीज पॉसिबल होगा जल्द से जल्द आपको हम पहुंचाएंगे। फ्रेंड्स, इसके बारे में यदि आपके पास कोई और जानकारी लेना हो तो आप हमारे video के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे हम सिलेबस के बारे में आप जान लेते हैं, सिलेबस क्या होने वाला है। तो सिलेबस के बारे में फ्रेंड्स अभी आपको लेके चलते हैं।
Sectional officer horticulture post code seven का है। ये सिलेबस ओनली फॉर फ्लोरिकल्चर का है, Horticulture का है। आपको इसमें candidate must have knowledge of horticulture. इसमें फ्रेंड्स ऐसा मत समझिए कि इसका सिर्फ फ्लोरिकल्चर का ही पार्ट आएगा, Horticulture के भी पार्ट पूछे जाएंगे, जैसे प्रोपगेशन हो गया या फिर जो भी लॉन वगैरह, मतलब Horticulture के कुछ पार्ट आप, आप सीधा आपका इंटेंशन होना चाहिए कि रोड साइड एवेन्यू या फिर रोड साइड ट्री कौन-कौन से आते हैं। वहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारा पूछा गया horticulture style of gardening, lawn development, क्योंकि आपका दिल्ली में आपका जो वर्क होगा वो वहाँ पे जो गवर्नमेंट होगी वहाँ पे आपको इसलिए रखेगी कि लॉन का कैसे कैसे ज़्यादा डेवलपमेंट हो, पार्क आ, कैसे कैसे ज़्यादा डेवलपमेंट हो, रोड, रोड साइड एवेन्यू जो पॉल्यूशन वहाँ बढ़ रहा है उसके आप कैसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं एज ए इन्वायरमेंटल पॉसिबल जो है। तो आप यहाँ पे आप हेज वगैरह या फिर roof gardening, bonsai maintenance, annual flower, topiary, indoor and outdoor potted plant जो हो गया, या फिर जो आपका फ्लोरिकल्चर में आपका पार्ट है रोजेज, रोजेज रोज पढ़ना है, ऑर्चिड, ट्यूबर, ट्यूबर रोज, लिलियम, जितना भी आपका यहाँ पे दिया फ्रेंड्स आपको पढ़ना पड़ेगा। फ्लोरल ऑर्नामेंट एंड अरेंजमेंट आपको पढ़ना पड़ेगा। और बाकी यहाँ पे जो यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स, इसके लिए आप आ, एक मिनट, यहाँ पे जो दिया है आप ये चारों test of reasoning, quantitative aptitude, general awareness and English language, ये आपका टोटल बेस्ड होगा एसएससी पे। आ, आप एसएससी पे ही ज़्यादा फोकस करें तो अच्छा रहेगा, और बैंकिंग के तो संभव नहीं है, तो आप एसएससी पे ही ज़्यादा फोकस करेंगे, एसएससी के सिलेबस पे ही आप ये चारों को कवर करेंगे तो बेहतर रहेगा। यहाँ पे और एक क्वेश्चन आ रहा है कि ज़्यादा से कैसे क्वेश्चन और पैटर्न क्या होगा, किससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किससे कम क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अनाउंस नहीं किया है डीडीए, कुछ भी बोलना पॉसिबल नहीं है, तो मैं इसके लिए कुछ भी नहीं बोल पाता हूँ। लेकिन my think agri exam Guruji का थिंक जो है वो आपका Horticulture का जो क्वेश्चन रहेंगे वो मिनिमम फिफ्टी परसेंट होंगे, फिफ्टी परसेंट से कम क्वेश्चन वहाँ पे नहीं पूछे जाएंगे। फिर उसी में आपको अरेंजमेंट होगा कि कितना क्वेश्चन वो अरेंज करेंगे, सिक्सटी क्वेश्चन हो सकता है कि Horticulture के फ्लोरिकल्चर पार्ट से आ जाए या फिर सिक्सटी में और चारों सब्जेक्ट मिल जाए, तो वो उनकी मर्जी पे है। यहाँ पे इन्होंने अनाउंस नहीं किया है तो कुछ भी बोलना अच्छा नहीं है। तो बेहतर होगा फ्रेंड्स आप आज से ही तैयारी में लग जाएं, और इसकी सैलरी भी काफ़ी अच्छी है और आपको राजधानी में रहने का मौका भी मिलेगा। फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर से आपको कहना चाहता हूँ कि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे कि हमारी video की नोटिफिकेशन पहुंच सके, और आगे भी यदि इसके रिगार्डिंग कोई क्यूरीज हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। जय जवान जय किसान।